हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी वही रोटी सब्ज़ी से परेशान हैं या फिर उब चुके हैं खा खा कर, तो मैं आज आपके साथ गेहूँ के आटे से बना ये नाश्ता शेयर कर रही हूँ, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मज़ेदार और साथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने जार लिया है, जार में डाला है दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और साथ ही में मैं यहाँ पर ले रही हूँ पालक। उसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो आलूओं को मैंने काट कर इस तरह से इसमें डाल दिया है। तो यहाँ पर आलू को हमें इस तरह से काट लेना है और फिर इसमें डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर हम इसमें डाल रहे हैं स्वाद अनुसार नमक और साथ ही में डालेंगे एक चम्मच जीरा और उसके बाद में यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी और अब हमें ढक्कन लगाकर इसको जो है पीस लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको पीस लिया है और इस तरह का ये बनकर तैयार हो गया है। उसके बाद एक हम बाउल लेंगे और बाउल में इसको डाल लेते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर लेना है एक कटोरी गेहूँ का आटा। आप चाहो तो कप से भी ले सकते हो। उसको मैंने इसमें डाल दिया है। आटे को छान कर हमें डालना है और अच्छी तरह से इसको जो है मिक्स कर लेना है। हम इसको जो है अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसमें गुठले जो है बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ऊपर से हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अब हम जो है इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो धनिए को मैंने अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लिया है। ये देखिए यहाँ पर हमें इसको इस तरह से बनाकर तैयार कर लेना है। उसके बाद पैन को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। इसमें हम इस तरह से थोड़ा सा ऑयल इस पर लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने ब्रश से लगाया है, आप चम्मच से भी लगा सकते हो। उसके बाद इस तरह से हमें बैटर लेना है, उस पर इस तरह से फैला देना है। साथ में इसको एक अच्छी सी गोल शेप दे देनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको फैला कर तैयार कर लेना है और इसको सीखने देना है। तो ये देखिए इस तरह से ये सिक जाएगा। उसके बाद में दो बूंद ऑयल इस तरह से हम इस पर डाल देंगे, जिससे कि ये नीचे से अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाए। उसके बाद हम इसको जो है पलट देते हैं और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा ये सिका है। और दूसरी साइड से हम दो बूंद और ऑयल डाल देते हैं, जिससे कि नीचे से ये अच्छी तरह से सिक कर तैयार हो जाए। उसके बाद हमें जो है इसको दबा दबा कर इस तरह से सेक लेना है और जब ये दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से सिक जाएगा तभी हमें इसको जो है पलट देना है। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से दूसरी साइड से भी सिका है, पर हल्का सा अभी हमें इसको और सेकना है। तो उलट पुलट कर हम इसको अच्छी तरह से सेक लेंगे।
और इस नाश्ते की खासियत ये है कि ये ना ही टूटता है और ना ही फटता है। तो इस तरह से हम अच्छी तरह से इसको सेक लेंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पर ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार है। मैं एक और आपको बनाकर दिखा देती हूँ। तो हम थोड़ा सा ऑयल इस तरह से इस पर ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद में हमें जो है इस पर इस तरह से बैटर फैलाना है और, और फैलाते हुए इसको जो है अच्छी सी शेप दे देनी है। और यहाँ पर डेढ़ से दो चम्मच बैटर मैंने इसमें डाला है और ये देखिए इस तरह से मैंने इसको फैलाकर तैयार कर लिया है। और इस तरह से मैंने इसको जो है अच्छी सी शेप दे दी है। सिकने के बाद दो बूंद ऑयल इस तरह से डाल देंगे। आप चाहो तो ऊपर से भी इस पर डाल सकते हो। और सिकने के बाद हम जो है इसको पलट देंगे और इसी तरह से उलट पुलट कर अच्छी तरह से सेक लेंगे। नीचे से भी आप चाहो तो दो बूंद ऑयल डाल सकते हो, ऑयल ना डालना चाहे तो इस तरह से भी आप इसको सेक सकते हो। तो उलट पुलट कर हम अच्छी तरह से इसको इस तरह से सेक लेंगे। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा ये नाश्ता इस तरह से सिक कर तैयार होगा। तो यहाँ पर मैं इसको जो है उलट पुलट कर अच्छी तरह से सेक लेती हूँ। तो ये लीजिए, ये वाला नाश्ता भी हमारा सिक कर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर इसको भी कर लेते हैं सर्व। तो ये भी बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह से हम बाकी के नाश्ते को भी बनाकर तैयार कर लेते हैं और बहुत ही जल्दी से बनकर ये तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसको आप बच्चों के लंच बॉक्स में या फिर हस्बैंड के टिफ़िन में भी दे सकते हो। बहुत ही जल्दी से बन जाता है और साथ में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, टेस्टी और हेल्दी भी है। और ये देखिए इस तरह से हम ये नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे और इतना मुलायम ये नाश्ता है कि आप इसको चाहे जितनी भी देर रख लीजिए, इस तरह से ये मुलायम ही बना रहेगा। साथ में बहुत ही ज़्यादा ये नाश्ता हेल्दी भी है और ये नाश्ता ना ही टूटता है और ना ही फटता है। चाहे आप इसको कितनी भी देर रख सकते हो, इसी तरह से ये मुलायम बना रहेगा। और इस नाश्ते को हम गेहूँ के आटे से बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना मेहनत के। आप इस नाश्ते को सुबह की जल्दबाजी में भी बना सकते हैं। और इसको आप चटनी, सब्जी, सॉस या फिर ऐसे भी खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा ये नाश्ता टेस्टी लगेगा। रोज़ की रोटी सब्जी या फिर पराठों से दिल भर गया है तो एक बार इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा। इजी है, साथ में बहुत ही कम सामान से ये बनकर तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी ज़रा सी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं हर दिन अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.